कि इस लिए गुश्ट की कि अप्टाओंगा कि एक साथ ये नाते मनोविकार तग्ये जो है उसके बारे में हमको पैशिन कैसे आते हैं किस तरब पे पेशन आते जाते हैं, आज ही मेरे पास में एक पेशन्ट आया, लेडी थी, आये, तो उसको पुरे बदन में दर्ध हो रहा है, नीद नहीं आ रही, और वायसा भूम रही, जूल रही है, आज ये पीछे, आज ये पीछे, पीछे, पिर कभी जमिन के ओपर गिर के को को करा, डोल हुर, इधर से उदर, उदर से उदर जारी, और कोई दे पातानम हो, से लोड़े, और मेरे आत्मी देवीया क्या लेकि ध्यान दोमें बहुती बड़ी मात्रा में यह अंदर विश्वास चेटे रहता है। एक तो लोगों को यह लगता है कि कोई गलत शक्ती मतलब भूत पलीत आंग में घुसा होगा है। यह कुछ लोगों के आंग में ऐसे देऌी देवता का वास होता जाता है। आंग में आजाते हो आने के बास भूनना चादू कर रहेते हैं। वो बाल पूरे निगादगे को फ्री कर रहेंगी और पुरा घुमेंगी बाल ऐसे घुमख करेंगी तरसे-वदरसे। और वो कभी कुछ डांस करेंगी ऐसा, तो जिप सा उनको जो देखते तो रगता है, उसको हाथ लगाया तो जो उसे चिलाएगी, उसे हाथ कैसा लगाया, समस्ता नहीं कि आपको, तो घर के लोगों को भी हाथ लगानेगी, तभी इसको लोगों, मतलब जो बहार का जो निकाल निकाल जाएगा, जो घुसा हाएगा, फिर आको में निम्मू का जो जूस रखाया वो डाल दिया, ताकि अगल शक्ती निकल जाएगी, जब कुछ उआ नहीं, तो प्रेशन को मेरे पास में लाया, जब लाया उसको तो उसको बुखार देडा हुआ था, तो क्यूकि उसका दो जी से खाना नहीं, पिना नहीं, मार्किट की हुए उसको, पर बदन को लगा हुआ है, उसको लाया तो पहले उसको यह देखना पड़ दाया है कि वह कोई, भेजय में कोई अभी मुखार हुसा हुआ है, तो पुरा उसका देखने के, टेस्ट करने के बाद में, मालुमा जो बादची चल गया उसके साथ में, तो पहले इसमें खुली नहीं, एक दो सीटिंग जब हम बढ़े उसके साथ में, तो एक दो सीटिंग में यह मालुम पड़ा, कि उसको वह घर में अकेले लेडिये, एक साल पहले शादी हुई है, घर में तो हमसलों आठा लोगों की फ तो घर में खाना पकाना और घर का सब देखना इसके आंके ऊपर आगे, अब उसमें दबोश्री, उसकी सांस जवर दब गई, उसको ऐसा लग रहा कि हमको कभी बाहर आने नहीं मिलता है, गुनना नहीं, फिरना नहीं, बस लगों का खाना पिनना कामना और उसको जाना है, घर में का भी काम कियाने, तो अच्छा मत फिर उसको ये विमारी चलो हो गई, आंग जाना चलो हो गया, और उसको ये Secondary Benefit हम जी मतलब जी उसको बोलते है, Secondary Benefit, कि उसको फैदा हो गया इसा, फैदा है कि जो लोग उसको काम करने के लिए बोल रहे थे, अभी वह उसको important एक्ति कांगे, कि उसको है बात्चीत किया और उसको dad को बाता है और आपको 2000 च्छीव हो ही अमोफ में तो कि अपके husband के साथ के पती के साथ में पात्चीत करो, 終 Euh योशी पात्चीत करोो, कर द मक सबको साथ में बिढ़ा के उनको समझा है, इसके दिमाग में का चरब रहा है और वो एकदम quiet, relaxed होगी धर के लोगों को भी मालम पड़ा कि हम बहुत जाला प्तर कर रहे मतलब बहुत काम उसके उपर पड़ रहा है और उसके वज़से दिमाग में उसको तकलिव होई है और उसको ऐसी इस तरह की विमाग में उसके वज़से होगी कुझे हिस्तिरिकल पोजेशन सिंड्रोम हम बोलते हैं कि आंग में आना, देवी जेवता हम बाभ, संचार होना कि आंग में आना, या कोई अमरिका का अद्रीक्ष या भारत देश के राष्ट्रपती ऐसे कोई आना आना, या बोलते हैं तो लोगों चे अंदर्शन्ता आहिं, इसके विश्वास नहीं करना जी लोगुं को नहीं बाहर कोई दरगा की ओपर जारें, कोई मंदिर में जारें, वहाँ उसका रिलाज करते हैं। इसको एक्टली दिमाक पे हम कोड़ा क्या है। यह आग में आना पोलो, यह जटके आना पोलो, जटके आते रहते हैं। और उसमें भव्यवक्चिप जाती ही और ये जदागर आधाAKला अवरतों से जदा ही। मतलौ उसमें ही और गास्थ प्रवाने है। आदमिआ अर आधामिय और आदम्यों में आधाो मीं याधा होती है। तो वो वू हंधे disgust thanудquy ऐसे लक्रणा कावुसिलिंग करणा एक अच्छा असारन जीवन को जी सके। तो यह सब संभव है। उसके जड़वत है सब का ओरियेंटेशन करने की, सब को एजुकेट करने की। कि वैज यह मांसी विमारी है, जिमाग का असनतुजन होता है, उसके वज़ेसे होता है, और उसके कोई कारण है। कि कारण जो वाजु करते हैं, तो एक अच्छा वह जाएगा। तो आप सब को यह वीडियो देखने को सब को रिक्रस्ट है मेरी, कि ऐसे कुछ पेशन आपको मिलते हैं, देखते हैं आप, तो उसका मांसी इलाज करवाएं, और लोगों को एक अच्छा जीवन दे, यह मतलब जीवन जिनने देखा महुत आज है। So thank you very much हमारा website उसको आप विजिट करो, बाकी भी मेरी कावी सारी वीडियो जो है, वो मांसी बिमारी उनके भारे में हैं, वो भी आप देख सकते हैं, कहाएं, और लोगों को को एजुकेट कर सकते हैं, यदि हैं आप यह शेयर करते हैं लोगों को, हुआ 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 है